बात करते हैं modern indian art की, क्योंकि हाल ही में 3 सितंबर को VS Gaitonde की एक पेंटिंग 32 करोड़ में बिकी है और ये एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड है indian art के क्षेत्र में। इसी ऑक्शन में जगदीश स्वामीनाथन की 1993 की एक पेंटिंग 9.5 करोड़ में बिकी है। अब बात करते हैं हम कुछ सबसे एक्सपेंसिव पेंटिंग्स की जो कि इंडियन आर्टवर्क्स को बिलोंग करती हैं। सबसे पहले है Tyeb Mehta की काली, जिसने 2018 के ऑक्शन में लगभग साढ़े छब्बीस करोड़ रुपए कमाए थे। ये पेंटिंग 1989 में Tyeb Mehta ने बनाई थी as a part of his standing figure paintings. अब अपने जीवन काल में Tyeb Mehta ने टोटल तीन पेंटिंग्स ऐसी बनाई हैं जिसमें काली का लार्जेस्ट कैनवस एरिया है। इसमें इंडियन फिलोसफी के क्रिएशन एंड डिस्ट्रक्शन के साइकिल को दर्शाया गया है और इसमें गॉडेस काली को ब्लू कलर में दिखाया गया है विद रेड माउथ, मतलब कि ये दुर्गा सप्तशती के उस पार्ट को रिप्रेजेंट करता है जहां पर गॉडेस काली ने रक्तबीज नामक राक्षस को मार दिया था। इंडियन माइथोलॉजी में रक्तबीज एक ऐसा राक्षस था जिसकी हर ड्रॉप ऑफ ब्लड से एक नया राक्षस पैदा हो जाता था और गॉडेस काली का जब इसके साथ युद्ध हुआ तो उन्होंने इसका सारा खून पी लिया। अब देखिए, ये सब चीजें बताना इसलिए जरूरी है क्योंकि upsc mains में इंडियन माइथोलॉजी से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक बार क्वेश्चन आया था कि what is the significance of peacock feather worn by Krishna. इसीलिए ऐसी चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए। अब Tyeb Mehta को हम एब्स्ट्रैक्ट और एक्सप्रेशनिस्ट एलिमेंट्स के लिए जानते हैं। पेंटिंग्स के क्षेत्र में एब्स्ट्रैक्ट का अर्थ होता है कि किसी विजुअल रियलिटी को डिपिक्ट करने की बजाय शेप्स, लाइंस या फिर कलर फ्यूजन्स को इस्तेमाल में लेना और एक्सप्रेशनिज्म टर्म पोएट्री और पेंटिंग दोनों में यूज किया जाता है, जिसमें आर्टिस्ट कलर्स के थ्रू किसी ह्यूमन इमोशन को दर्शाने की कोशिश करता है। अब देखिए, आजादी से पहले बंगाल के नेशनलिस्ट स्कूल का काफी ज्यादा डोमिनेंस था ओवर indian art, लेकिन आजादी के बाद एक आर्टिस्ट का ग्रुप बना जिसका नाम था बॉम्बे प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप और ये माना जाता है कि Tyeb Mehta one of the pioneers थे इस जनरेशन के पेंटर्स में। इसके अलावा इनकी पेंटिंग्स में हमको मॉडर्निज्म के एलिमेंट्स दिखते हैं विद पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट स्टाइल। अब पेंटिंग्स के एरिया में इम्प्रेशनिज्म उस स्कूल ऑफ पेंटर्स को बोलते थे जहां पर natural depiction of light and colour पे एम्फेसिस रहता था। मतलब इनकी कोशिश रहती थी कि जो रियल लाइफ सिनेरियोज हैं उनको परफेक्टली डिपिक्ट किया जाए। और इसी स्कूल के खिलाफ पोस्ट इम्प्रेशनिस्ट ग्रुप आया जिसमें एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स का इस्तेमाल होने लगा। इसके अलावा Tyeb Mehta की सेलिब्रेशन काफी ज्यादा फेमस है as an example of triptych art.
जिसमें पेंटिंग्स तीन पार्ट में डिवाइड होती थीं और हर पार्ट का डिपिक्शन अपने आप में अलग होता था और जब उसको अनफोल्ड करके देखा जाता था तो जो ओवरऑल मीनिंग थी वो अलग थी। अवार्ड्स की बात करें तो इनको कालिदास सम्मान मिला था 1988 में और पद्म भूषण 2007 में। इस बात को याद रखिएगा कि पेंटिंग्स के एरिया में Kalidas Samman one of the most prominent awards है, जो कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। इसके बाद आते हैं VS Gaitonde और इनकी 1995 की ऑयल पेंटिंग ऑलमोस्ट 30 करोड़ में बिकी थी। ये भी एक एब्स्ट्रैक्ट आर्टिस्ट थे जो अपनी पेंटिंग्स में जेन फिलोसफी और स्पिरिचुअलिज्म को डिपिक्ट करते थे। जो जेन फिलोसफी है, ये जापान के महायान बुद्धिज्म से ओरिजिनेट होती है और इसमें स्पिरिचुअलिज्म और मेडिटेशन को फोकल पॉइंट माना जाता है। VS Gaitonde को भी कालिदास सम्मान मिला था और 1971 में इनको पद्मश्री से नवाजा गया था। बात करें Raja Ravi Varma की तो इनको father of modern Indian art माना जाता है और इनकी पेंटिंग राधा इन मूनलाइट 2016 में 23 करोड़ में बिकी थी। अब Raja Ravi Varma की ज़्यादातर पेंटिंग्स हिंदू गॉड्स और गॉडेसेस पे हैं and they depict various scenes from the Puranas और इनकी खासियत ये थी कि ये बहुत ही लो कॉस्ट की ऑयल पेंटिंग्स बनाते थे ताकि ये आम लोगों तक पहुँच सकें। अच्छा राधा इन दी मूनलाइट 1890 में Raja Ravi Varma ने पेंट की थी, जिसमें राधा जी को पूजा की थाली और फूलों के साथ दर्शाया गया है। अब इनकी थीम्स तो इंडियन थी बट इनकी जो पेंटिंग टेक्निक्स थी, वो यूरोपियन थी और उस समय की जो लेटेस्ट यूरोपियन टेक्निक्स थी, उनका ये इस्तेमाल करते थे। इसके अलावा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये ऑयल पेंटिंग्स बनाते थे, लेकिन पेपर के अलावा ये स्टोन या फिर मेटल शीट्स का भी प्रयोग करते थे as a base for his paintings और ऐसी पेंटिंग्स को हम लिथोग्राफ्स कहते हैं। और इसी की वजह से इनकी पेंटिंग्स अफोर्डेबल होने के साथ साथ काफ़ी सारे लोगों तक पहुँची। ये इनके नोटेबल वर्क्स हैं और इनको कैसर हिंद गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया था। लास्ट में है अकबर पदमसी। इनकी 1960 की पेंटिंग ग्रीक लैंडस्केप 19 करोड़ रुपए में बिकी थी 2016 में। इसमें इन्होंने ग्रे कलर के वेरियस शेड्स को इस्तेमाल किया है for making a panoramic view और इनके बारे में जानना इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है क्योंकि इसी साल जनवरी में इनकी मृत्यु हो गई थी। अब कालिदास सम्मान और पद्म भूषण के अलावा इनको ललित कला अकेडमी फेलोशिप भी मिली थी 1962 में।